दोस्तों, क्या आपको पता है अगर आपका खाता पंजाब नेशनल बैंक मतलब पीएनबी बैंक के अंदर है तो आप पंजाब नेशनल बैंक से घर बैठे अपने मोबाइल फोन के थ्रू इंस्टेंट पर्सनल लोन ले सकते हो। अब आपको पंजाब नेशनल बैंक से इंस्टेंट पर्सनल लोन लेने के लिए आपको बैंक जाने की जरूरत नहीं है, बल्कि आप घर बैठे ही अपने मोबाइल फोन के थ्रू पंजाब नेशनल बैंक से इंस्टेंट पर्सनल लोन ले सकते हो। अगर आप इस बताए हुए तरीके से पंजाब नेशनल बैंक के पर्सनल लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपको लोन लेने के लिए किसी प्रकार का आपको कोई डॉक्यूमेंट नहीं देना पड़ेगा। देखो, पंजाब नेशनल बैंक से इंस्टेंट पर्सनल लोन लेने के दो तरीके हैं। एक तो आप पंजाब नेशनल बैंक का जो मोबाइल बैंकिंग ऐप आता है जिसका नाम होता है पीएनबी वन, आप इस वाले मोबाइल बैंकिंग ऐप के थ्रू पंजाब नेशनल बैंक से इंस्टेंट पर्सनल लोन ले सकते हो। इसके अलावा पंजाब नेशनल बैंक की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, आप इस वाली वेबसाइट के थ्रू भी लोन के लिए ऑनलाइन ही घर बैठे अपने मोबाइल फोन के थ्रू अप्लाई कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दोनों तरीके बताऊंगा। अगर आपके पास पंजाब नेशनल बैंक का मोबाइल बैंकिंग ऐप है पीएनबी वन, तो आपको यह बताऊंगा कि आप पीएनबी वन मोबाइल ऐप के थ्रू किस प्रकार से पंजाब नेशनल बैंक के pre approved loan personal loan के लिए किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप पंजाब नेशनल बैंक का mobile banking app PNB one use नहीं लेते तो आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से पंजाब नेशनल बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर किस प्रकार से पीएनबी बैंक से इंस्टेंट पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो आपको भी पंजाब नेशनल बैंक से अगर लोन लेना है तो आप पीएनबी वन मोबाइल ऐप के थ्रू किस प्रकार से लोन ले सकते हैं, या फिर आप बैंक की ऑफिशियल साइट पर जाकर किस प्रकार से इंस्टेंट पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो उसका कंप्लीट प्रोसेस जानने के लिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन की ओर।
तो सबसे पहले हम यहाँ पर पंजाब नेशनल बैंक का जो ऑफिशियल मोबाइल ऐप है पीएनबी वन, इससे हम आपको लाइव मोबाइल फ़ोन के थ्रू लोन अप्लाई करके बता देते हैं। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि आप किस प्रकार से पंजाब नेशनल बैंक की ऑफिशियल साइट पर जाकर आप लोन के थ्रू अप्लाई करोगे। तो इस वाले मोबाइल ऐप से लोन के लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको इस वाले ऐप को ओपन करना है।
ओपन
ओपन करने के बाद अब आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम है प्री अप्रूव्ड पर्सनल लोन। तो सिंपली अब आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करते ही अब आपका जो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुका है। आप यहाँ पर ऊपर की तरफ देखेंगे तो टोटल आपको यहाँ पर चार स्टेप्स बताई गई हैं। अगर आप यहाँ पर चारों स्टेप्स कंप्लीट कर लेंगे तो आप जितने रुपए के भी प्री अप्रूव्ड पर्सनल लोन के लिए एलिजिबल होंगे वो वाला अमाउंट आपके सामने आ जाएगा और उतने रुपए का जो लोन है वो इंस्टेंट ही बिना किसी डॉक्यूमेंट के आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि अगर आप PNB one mobile app के थ्रू लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको जो लोन ऑफर किया जाता है सिर्फ प्री अप्रूव्ड लोन ऑफर ही किया जाता है। अगर आपको पर्सनल लोन अप्लाई करना है तो उसके लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ही करना होगा। तो प्री अप्रूव्ड लोन के लिए अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपकी जो डिटेल्स है वो ऑटोमेटिक आपके बैंक अकाउंट से उठा ली जाती है, क्योंकि यहाँ पर जो PNB one mobile app है इसमें आपका मोबाइल बैंकिंग होता है, इसमें आपकी अकाउंट डिटेल्स सारी ऑलरेडी मेंशन होती है। उसी की वजह से यहाँ पर आपको अपनी जो पर्सनल डिटेल्स है वो आपको डालने की ज़रूरत नहीं होती। इस वाले मोबाइल ऐप के थ्रू ऑटोमेटिक आपके अकाउंट का जो डाटा है, आपका नेम, आपके फादर का नेम, आपका पैन कार्ड का नंबर, इसके अलावा आपका अकाउंट नंबर, वो सारी चीज़ें यहाँ पर ऑटोमेटिक उठा ली जाती है। तो यहाँ पर अब आपको लोन लेने के लिए जस्ट आपको नीचे चेक बॉक्स पर क्लिक करना होता है और नेक्स्ट पर क्लिक करना होता है। लेकिन अगर आप यहाँ पर PNB one mobile app से या फिर पंजाब नेशनल बैंक से लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। सबसे पहली बात तो यहाँ की आपका जो बैंक अकाउंट है उस वाले बैंक अकाउंट के अंदर आपका जो आधार कार्ड है वो लिंक होना चाहिए। इसके अलावा आपका जो आधार कार्ड है उसके अंदर आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। इसके अलावा आपका जो बैंक अकाउंट है उसके अंदर आपका पैन कार्ड लिंक होना चाहिए। इसके अलावा आपका जो बैंक अकाउंट है वो कम से कम छः महीने या फिर एक साल पुराना होना चाहिए। इसके अलावा आपका जो अकाउंट है वो सही तरीके से मेंटेन होना चाहिए। आपके अकाउंट के अंदर बढ़िया ट्रांजैक्शन होने चाहिए, तभी आपको PNB one mobile app के through pre approved loan offer किया जाता है। उसके बाद अब आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही आप जितने रुपए के लोन के लिए भी एलिजिबल होंगे, जितने रुपए का भी प्री अप्रूव्ड लोन आपके लिए ऑफर किया होगा बैंक की तरफ से, वो आपके सामने आ जाएगा। जैसे आप देखेंगे तो हमारे केस में हम यहाँ पर एक लाख रुपए के प्री अप्रूव्ड लोन के लिए एलिजिबल हैं और ऊपर की तरफ लिखा हुआ है congratulations you are eligible for pre approved personal loan of R S एक lakh with a tenure of sixty month. मतलब हम यहाँ पर एक लाख रुपए का प्री अप्रूव्ड लोन साठ महीनों के लिए ले सकते हैं। मतलब हम एक लाख रुपए के लिए एलिजिबल हैं जिसको हम लगभग पाँच सालों के लिए ले सकते हैं। इसके अलावा आप नीचे आओगे तो यहाँ पर आप कम से कम पच्चीस हज़ार रुपये का लोन और नीचे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आप टोटल एक लाख रुपए का लोन ले सकते हो। वैसे तो यहाँ पर जो लोन टोटल ऑफर किया जाता है वो आठ लाख रुपए तक ऑफर किया जाता है, लेकिन हम यहाँ पर आठ लाख रुपए के लोन के लिए एलिजिबल नहीं है। सिर्फ और सिर्फ हम यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पर एक लाख रुपए के लोन को सिलेक्ट कर लिया। इसके अलावा नीचे आपको बताया जाता है कि आपको यहाँ पर जो लोन मिल रहा है वो आप यहाँ पर एक महीने से लेकर साठ महीनों के लिए ले सकते हैं। तो यहाँ पर जितने दिनों के लिए भी आपको लोन चाहिए तो हमने यहाँ पर टोटल चौबीस महीने सेलेक्ट कर लिए, क्योंकि हम यहाँ पर जो लोन लेंगे वो एक लाख का लेंगे और चौबीस महीने के लिए हम यहाँ पर लोन ले रहे हैं लगभग दो साल के लिए। उसके बाद आप नीचे देखोगे तो यहाँ पर हमारा जो पर एनम इंटरेस्ट रेट लग रहा है वो लगभग यहाँ पर दस पॉइंट तीस परसेंट लग रहा है। इसके अलावा यहाँ पर हमारी हर महीने की किस्त भी बता दी गई है कि हमारी जो हर महीने की किस्त आएगी लगातार चौबीस महीनों तक वो हमारी यहाँ पर चार हज़ार छः सौ सत्ताईस रुपये आएगी। यहाँ पर आपको अपने अकाउंट की जो डिटेल्स है वो सारी चीज़ें आपको एक बार कंफर्म कर लेनी है, क्योंकि अगर आप कहीं से भी लोन ले रहे हो तो उस वाले लोन में आपको कितना कितना इंटरेस्ट रेट देना होगा, कितनी आपकी ईएमआई आएगी, ये सारी चीज़ें आपको एक बार अच्छे से देख लेनी चाहिए। उसके बाद अगर आप इस वाले अमाउंट को कम करना चाहो तो आप इसको कम भी कर सकते हो। जैसे अगर आपको एक लाख का लोन अगर ऑफर हुआ है, एक लाख के लोन के लिए आप एलिजिबल हैं, और अगर आप कम का लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पचास हज़ार भी कर सकते हैं, पच्चीस हज़ार भी कर सकते हैं, या फिर दस हज़ार भी कर सकते हैं। जितना आपको रिक्वायरमेंट है उसको आपको सेलेक्ट करना है। जितने महीनों के लिए आपको लोन चाहिए उस वाले महीनों को आपको सेलेक्ट करना है। आप अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर महीनों को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जितना आप यहाँ पर लोन अमाउंट सेलेक्ट करोगे उसी के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पर इंटरेस्ट रेट लगेगा और उसी के अकॉर्डिंग आपकी यहाँ पर हर महीने की किस्त आएगी। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें अपने अकॉर्डिंग आपको फिल करनी है और उसके बाद एक्सेप्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद अब आपके सामने यहाँ पर सैंक्शन लेटर आ जाएगा जो कि पंजाब नेशनल बैंक के टर्म्स एंड कंडीशन का है। यहाँ पर आपको इस वाले सैंक्शन लेटर में जो भी आपको डिटेल्स बताई गई है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर एक बार रीड कर लेनी है। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा एक्सेप्ट एंड प्रोसीड का, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी हमारा बैंक अकाउंट है उसके अंदर जो भी हमारा मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। वह वाला ओटीपी डालकर हम जैसे ही सबमिट करेंगे इंस्टेंट ही हमारा जो यहाँ पर लोन है वो हमारे बैंक अकाउंट के अंदर डिसबर्स हो जाएगा और यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा congratulations your loan has been disbursed. जैसे कि हमारे केस में हमारा जो लोन अमाउंट है वो यहाँ पर डिसबर्स हो चुका है और नीचे हमारा जो लोन अमाउंट है वो नीचे बता दिया गया है। इसके अलावा नीचे लिखा हुआ है कि the loan amount is credited through the account number, मतलब यहाँ पर जो भी हमारे लोन का पैसा है वो हमारे बैंक अकाउंट के अंदर आ गया है। यहाँ पर हमसे हमारा बैंक अकाउंट नंबर इसलिए नहीं मांगा गया है क्योंकि यहाँ पर हमने जो लोन के लिए अप्लाई किया है वो पंजाब नेशनल बैंक की मोबाइल बैंकिंग के थ्रू किया है। तो यहाँ पर हमारा जो बैंक का रिकॉर्ड है वो ऑलरेडी हमारे बैंक के पास है। तो यहाँ पर जो भी पैसा है वो P N B one mobile app के अंदर जो भी हमारा अकाउंट नंबर है उसके अंदर ऑटोमेटिक ट्रांसफर कर दिया है।
गया।
इसके अलावा आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर हमारी मंथली ईएमआई बताई गई है कि यहाँ पर चार हज़ार छः सौ सत्ताईस रुपये की हमारी मंथली ईएमआई आएगी। इसके अलावा यहाँ पर आपकी ईएमआई स्टार्ट डेट भी बता दी गई है कि इस वाली तारीख से आपकी जो फर्स्ट ईएमआई है वो कटना स्टार्ट हो जाएगी और जितने महीने आपने सेलेक्ट किए होंगे लोन को रिपेमेंट करने के लिए उतने महीने की हर इस तारीख को आपका जो लोन का रिपेमेंट का पैसा है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर कट होता रहेगा। तो यहाँ पर अगर आपको लोन लेना है तो आप इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं देना होता, लेकिन यह वाला लोन आपको तभी ऑफर किया जाता है जब आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं।
लेकिन
अब आपको इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तभी पता चलेगा जब आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। तो अगर आपको पंजाब नेशनल बैंक से इंस्टेंट पर्सनल लोन लेना है तो आपको इसी तरीके से अप्लाई करना है। अगर आप एलिजिबल होंगे तो आपको पीएनबी वन मोबाइल ऐप के through pre approved personal loan offer कर दिया जाएगा। इसके अलावा इस वाले लोन की जो डिटेल्स है उसको डाउनलोड करने के लिए नीचे आपको यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन मिलता है।
आप
इस पर क्लिक करके यहाँ पर इसका जो ई सैंक्शन लेटर है आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं।
उस
उसके बाद रही बात यहाँ पर लोन का रिपेमेंट करने की, मतलब यहाँ पर आपने लोन ले तो लिया लेकिन इस वाले लोन की जो किस्त है वो हर महीने कैसे कटेगी।
तो
यहाँ पर आपने जितने रुपए का भी लोन लिया है यह वाला लोन का पैसा है जो आपके जिस वाले बैंक अकाउंट में आया है उसी वाले बैंक अकाउंट से आपकी जो किस्त है वो यहाँ पर ऑटोमेटिक जो डेट आपको बताई गई है इस वाली डेट को ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से कट होती रहेगी। तो आपको क्या करना है, जब भी यह वाली डेट आए हर महीने की इस डेट को ऑटोमेटिक आपका पैसा कट होगा आपके अकाउंट से। तो जब भी आपकी यह वाली डेट आए उस वाली डेट से पहले आपको इस वाले अकाउंट के अंदर जो आपकी किस्त का पैसा है वो आपको मेंटेन करके रखना होगा।
अगर
अगर आप अपने अकाउंट में इस वाले किस्त को पैसे को मेंटेन करके रखेंगे तो ऑटोमेटिक इस वाली तारीख को आपका जो पैसा है वो ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से डिडक्ट होता रहेगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर अपना अकाउंट का पैसा मेंटेन करके नहीं रखेंगे, आप अपने अकाउंट में इस वाली तारीख तक आपकी ईएमआई का पैसा नहीं रखेंगे तो यहाँ पर आपसे पेनल्टी भी चार्ज की जा सकती है।
अभी
यह तो बात हो गई पंजाब नेशनल बैंक के mobile banking app PNB one के थ्रू पर्सनल लोन के लिए अप्लाई करने की। अब बात करते हैं अगर आपके पास पंजाब नेशनल बैंक का पीएनबी वन मोबाइल ऐप नहीं है या फिर आपका इसके अंदर रजिस्ट्रेशन नहीं है, आप मोबाइल बैंकिंग यूज में नहीं लेते हैं, तो अब आपको अगर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से पंजाब नेशनल बैंक के लोन के लिए अप्लाई करना हो तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपका जो गूगल क्रोम ब्राउजर है वो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में या कंप्यूटर में आपको ओपन करना है और वहाँ पर आपको गूगल में जाके सर्च करना है पीएनबी। यह लिखकर आप सर्च करेंगे, उसके बाद आपके सामने पंजाब नेशनल बैंक की जो फर्स्ट नंबर वाली लिंक आएगी W W dot P N B India dot in, simply आपको इस वाली लिंक पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस वाले लिंक पर क्लिक करोगे आप पंजाब नेशनल बैंक की जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाओगे। अब आपको यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड में मेन्यू का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे उसके बाद आपको नीचे यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा ऑनलाइन सर्विसेज का, आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा इंस्टा लोन्स का। अब आपको इंस्टा लोन्स पर क्लिक करना है।
जैसे ही आप इंस्टा लोन्स पर क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप देखोगे तो यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करने के लिए आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। फर्स्ट नंबर वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पर पर्सनल लोन का है, सेकंड नंबर वाला जो लोन है वो है पेंशन लोन और थर्ड नंबर वाला जो लोन है वो है ई मुद्रा लोन। तो हम यहाँ पर जो बात कर रहे हैं वो पर्सनल लोन की कर रहे हैं। तो हमें पर्सनल लोन के लिए अप्लाई करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है पर्सनल लोन का। सिंपली हमें पर्सनल लोन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करते ही अब आप देखेंगे तो आपका जो फॉर्म है वो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर अब आपको लोन के लिए अप्लाई करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर का ऑप्शन मिल जाता है, कस्टमर आईडी का ऑप्शन मिल जाता है या फिर आधार नंबर का ऑप्शन मिल जाता है। अब आप यहाँ पर जिस वाले ऑप्शन से लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे अगर आप अकाउंट नंबर को सिलेक्ट करेंगे तो लोन अप्लाई करने के लिए आपको अपना अकाउंट नंबर डालना होगा, मोबाइल नंबर डालना होगा, उसके बाद प्रोसीड करना होगा।
है।
आपके अकाउंट की आगे की जो भी डिटेल्स है वो यहाँ पर ऑटोमेटिक खुल जाएगी आपके अकाउंट के आधार पर। उसके बाद आगे का प्रोसेस आप करेंगे तो आप यहाँ से लोन के लिए अप्लाई कर पाएंगे। उसी तरीके से अगर आप कस्टमर आईडी सिलेक्ट कर लेंगे तो आपको अकाउंट नंबर की जगह कस्टमर आईडी डालनी होगी। उसी तरीके से आधार नंबर को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आप अपने आधार कार्ड से लोन के लिए अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करने के बाद जैसे ही आप यहाँ पर अपनी डिटेल्स डालोगे और प्रोसीड पर क्लिक करोगे, आपसे कुछ आपकी बेसिक डिटेल्स आगे और मांगी जाएगी और अगर आप एलिजिबल होंगे तो यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि आप इतने रुपए के लोन के लिए एलिजिबल हैं और आगे का जो भी प्रोसेस होगा वो आपको आगे आगे वहाँ पर गाइड किया जाएगा। आप सारी प्रोसेस वहाँ पर कंप्लीट करेंगे और अगर आप एलिजिबल होंगे तो फाइनल में जाके आपको जिस तरीके से हमें पीएनबी वन से लोन के लिए अप्लाई करने के बाद लोन मिला, उसी तरीके से यहाँ पर भी अगर आप एलिजिबल होंगे तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर इंस्टेंट अप्रूवल बता दिया जाएगा और यहाँ पर आपको लोन आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो पंजाब नेशनल बैंक के mobile banking PNB one app के थ्रू या फिर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू किस प्रकार से पर्सनल लोन लिया जाता है उसका जो कंप्लीट प्रोसेस है वो मैंने आपको समझा दिया है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा अगर आपको पंजाब नेशनल बैंक से लोन लेने में किसी प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है या फिर आपका किसी भी प्रकार का लोन के रिलेटेड सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट करके लिख सकते हैं, या फिर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Instagram और Telegram का लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर डायरेक्ट आप हमें Instagram और Telegram पर मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमें वहां पर डायरेक्ट मैसेज करता है हम उनका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देने की कोशिश करते हैं।